Friends, welcome to Study For Genius. Study For Genius में आप सभी का बहुत बहुत welcome है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप सभी को जैसा कि पता है कि भाई RRB NTPC 2020 CBT one admit card के लेकर यहाँ पर रेलवे ने बहुत ही बड़ा बयान जारी कर दिया है। जी हाँ फ्रेंड्स, अब आपके मन में एक सवाल जरूर आ रहा होगा कि भाई किसका एग्जाम कब होगा ये कैसे पता चलेगा। तो भाई इसको लेकर रेलवे ने दोस्तों यहाँ पर साफ कर दिया है कि आपका जो एडमिट कार्ड दोस्तों कब से आएंगे और आपका जो एग्जाम है वो दोस्तों कब से होने वाला है। तो भाई इसे जानने के लिए सबसे पहले आप इस वीडियो को दोस्तों लाइक कर दीजिए और चैनल को भाई सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपकी वीडियो के नीचे एक लाल कलर का बटन होगा, उसे दबाकर चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले दोस्तों आप ये जानिए कि भाई जो न्यूज़ है ये दोस्तों कब की है, क्योंकि दोस्तों इसको लेकर कन्फ्यूजन ज़्यादा रहते हैं स्टूडेंट। देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे हैं 3 दिसंबर 2020 की दोस्तों ये न्यूज़ है। अब दोस्तों चलिए अब देखते हैं कि भाई यहाँ पर आप इसे कैसे देख सकते हैं। यहाँ लिखा है RRB NTPC के एडमिट कार्ड रेलवे बोर्ड ने बताया कब होगा किसका एग्जाम। जी हाँ फ्रेंड्स, 15 दिसंबर से एनटीपीसी भर्ती भर्ती परीक्षा शुरू होगी, ये तो दोस्तों आप सभी जानते हैं। लेकिन दोस्तों ये कैसे पता चलेगा कि भाई मेरा एग्जाम उस डेट को है। देखिए फ्रेंड्स, उसको लेकर भी दोस्तों क्लियर हो चुका है। यहाँ पर यह लिखा क्या गया है, सबसे पहले आप ये देखिए, लिखा गया है कि आरआरबी की तरफ से RRB NTPC के सीबीटी वन के लिए एडमिट कार्ड जल्द ही जारी किए जाएंगे। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ विनोद कुमार यादव ने बताया कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर यानी कि एनटीपीसी के 35,208 पदों के लिए 28 दिसंबर से परीक्षाएं शुरू होंगी और मार्च के आखिर तक खत्म होंगी। इसके अलावा संरक्षण श्रेणी में टैंक मेंटर एवं अन्य तकनीकी पदों के 1,37,069 पदों भर्ती के लिए अप्रैल से जून 21 के बीच में परीक्षाएं कराई जाएंगी। कुल 1,40,640 पदों के लिए 2 करोड़, देख सकते हो दोस्तों कितने लड़कों ने यानी कितने अभ्यर्थियों ने दोस्तों है फॉर्म अप्लाई किया है, 2 करोड़ 44 लाख आवेदन थे। उन्होंने कहा कि स्टेनो एवं अध्यापकों के 1633 पदों पदों के लिए 15 से 18 दिसंबर के बीच कंप्यूटरकृत परीक्षा आयोजित की जाएगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये आपके लिए बहुत ही बड़ी खबर है भाई कि आपकी जो परीक्षा है वो दोस्तों 15 से लेकर अट्ठाईस दिसंबर अट्ठाईस दिसंबर के बीच चलेगी, यानी 28 दिसंबर से लेकर दोस्तों मार्च के आखिर तक ये परीक्षा आपके यहाँ पर चलने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप, कोरोना संकट के कारण नई भर्ती वाले कर्मचारियों को नियुक्ति पत्र भेजने में देर हुई है। यानी कि दोस्तों कोरोना के चलते दोस्तों आपकी जो भर्ती है वो लेट हुई है। उन्होंने कहा है कि कोरोना प्रोटोकॉल के अनुपालन की बाध्यता के कारण प्रशिक्षण केंद्रों की क्षमता प्रभावित हुई है।
उसी वजह से नियुक्ति पत्र को भेजने में दिक्कत हुई है। अब सबको नियुक्ति पत्र प्रदान करने करने का पत्र भेजा गया है, किसी को भी छोड़ा नहीं गया है, नहीं किसी को छोड़ा जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर रेलवे ने साफ कर दिया है कि कोरोना की वजह से यहाँ पर आपकी जो एग्जाम डेट है उसमें देरी हुई है। अब दोस्तों आपका जो एग्जाम है वो दोस्तों सभी का कराया जाएगा। अब यहाँ पर आपका जो नेम वाइज है, जी फ्रेंड्स, जो नेम वाइज है उसके हिसाब से आपका यहाँ पर जो है एग्जाम कराया जाएगा। यानी कि दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें कि अगर आपका नाम ए से स्टार्ट होता है, यानी कि दोस्तों ए से स्टार्ट होता है तो भाई आपका एग्जाम पड़ेगा सबसे पहले। यानी दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका नाम डबल ए से स्टार्ट होता है, समझिएगा दोस्तों बात को मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ, तो भाई उनका एग्जाम सबसे पहले होगा। यानी कि जिनका एग्जाम दोस्तों सबसे पहले किसका होगा, जिनके नाम के शुरू में डबल ए हो, यानी कि दोस्तों डबल ए के बाद कुछ ऐसा अक्षर हो बी वाला, जो दोस्तों सबसे पहले अल्फ़ाबेट में आते हैं वो दोस्तों अक्षर अगर, अगर उसके नाम के आगे आ रहे हैं तो उन्हीं का एग्जाम दोस्तों सबसे पहले होगा। कुछ लोग दोस्तों ऐसे होते हैं जिनका नाम ए से उसके बाद जेड भी आता है, तो भाई इनका एग्जाम होगा तो जल्दी, लेकिन फिर भी दोस्तों इनका एग्जाम कहीं ना कहीं इन वालों से, ये जो डबल ए वाले हैं इनके दोस्तों लेट हो सकता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं सबसे पहले जिनके नाम के आगे डबल ए है उनका एग्जाम दोस्तों सबसे पहले होगा। कुछ लोग दोस्तों जिनके नाम यहाँ पर एस से शुरू होते हैं, पी से शुरू होते हैं, तो इनका दोस्तों जो एग्जाम है ये दोस्तों बीच में शुरू होगा। यानी कि दोस्तों आप समझ सकते हैं कहीं ना कहीं फरवरी जनवरी के मध्य इनका एग्जाम यहाँ पर हो सकता है। तो फ्रेंड्स ये दोस्तों पूरा आपको यहाँ पर नोटिस मैंने बता दिया है कि किस प्रकार से यहाँ पर रेलवे बता रहा है। जो विनोद कुमार यादव जी हैं उन्होंने यहाँ पर साफ कर दिया है कि सभी के एग्जाम कराया जाएगा, टेंशन किसी बात की नहीं है, बस अपने एग्जाम की तैयारी आप करते रहें, प्रिपरेशन पर ध्यान लगाते रहें और आपका एग्जाम बहुत जल्द यहाँ पर कराया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये दोस्तों बहुत ही बड़ी खबर दी है यहाँ पर रेलवे ने, यहाँ पर आप चेक भी कर सकते हैं। आपके देखिए एडमिट कार्ड इस प्रकार से आएंगे और यहाँ से आप अपना स्टेटस भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। आपको लिंक मिल जाएगा दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सारा लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप सारा कुछ चेक कर सकते हैं। तब तो धन्यवाद, जय हिंद, वंदे मातरम।